हमारे ई चैनल ने सब्सक्राइब करावा वास्ते वीडियो रे नीचे लाल कलर रो सब्सक्राइब बटन ने दबावो और सगला नुवा वीडियो रे वास्ते घंटे बटन ने दबावो। सगला नुवा वीडियो री जानकारी आप खने जल्दी सुपुगेला। स्वर्ण नगरी Jaisalmer में तीन दिवसीय मरु महोत्सव का आगाज सोमवार से हुआ। चलो नजर डालते हैं भरत सोनी नाचना की इस न्यूज पे। विदेशी सैलानियों की भारी भीड़ के बीच पहले दिन Jaisalmer के मनीष रामदेव ने कई प्रतियोगियों को पछाड़कर मरुश्री के खिताब पर कब्जा जमाया। वहीं Miss Mumal का खिताब वर्षा पंवार ने जीता। तीन दिवसीय इस रंगारंग आयोजन के तहत कई प्रतियोगिताएं आयोजित की जाएगी। थार के रेगिस्तान की सुंदरी का ताज Jaisalmer की मूल निवासी और जूनियर अकाउंटेंट के पद पर कार्यरत वर्षा पंवार के सिर पर सजा। कई प्रतियोगियों को मात देकर वह Miss Mumal चुनी गई। Miss Mumal चुने जाने से उल्लासित वर्षा ने बताया कि वह कई दिन से इस प्रतियोगिता को जीतने की तैयारी में जुटी थी। आखिरकार उसकी मेहनत सफल हुई। रेगिस्तान के परंपरागत पहनावे और रहन सहन को दर्शाने वाले थार श्री प्रतियोगिता में इस बार जोरदार मुकाबला देखने को मिला। इस प्रतियोगिता को जीतने के लिए कई प्रतियोगी मैदान में थे, लेकिन बाजी मारी मनीष रामदेव ने। पेश से पत्रकार मनीष ने बताया कि वे डेढ़ साल से इस प्रतियोगिता के लिए तैयारी कर रहे थे। इसके लिए उन्होंने काफी समय पहले से अपनी दाढ़ी बढ़ाना शुरू कर दिया था। साथ ही जिम में लगातार पसीना बहा उन्होंने अपने शरीर को सुदृढ़ बनाया ताकि इस प्रतियोगिता को जीत सकें। मरु महोत्सव में उमड़ते हैं सैलानी। Jaisalmer का तीन दिवसीय मरु महोत्सव पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है। इस महोत्सव को देखने के लिए बड़ी संख्या में सैलानी यहां पहुंचते हैं। तीन दिवसीय इस आयोजन के दौरान रेगिस्तानी क्षेत्र की सांस्कृतिक झलक दर्शाने के साथ ही कई तरह की प्रतियोगिताओं का आयोजन होता है। आज सुबह ऐतिहासिक गड़ीसर तालाब से शोभा यात्रा के साथ इसकी शुरुआत हुई। शहर के प्रमुख मार्गों से होकर शोभा यात्रा शहीद पूनम स्टेडियम पहुंची। स्टेडियम में विभिन्न प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जा रहा है। ये न्यूज़ आपको अच्छी लगी हो तो आगे सभी सोशल पेज पे इसको शेयर जरूर करें और ये वीडियो आपको कैसा लगा इस वीडियो के नीचे अपनी राय दे। वीडियो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सभी नए वीडियो के अपडेट के लिए घंटी बटन को ओके करें।